नमस्कार आदेगिर्शना पे मेनेजर पर कार्मिक अपने जीपी अफ नंबर अपडेट कैसे करें 1124 या इसके बाद नियुक्त कार्मिक जो भी है उनके जीपी अफ नंबर आ चुके हैं और आपके डीडियों ने या पियों मोदे ने बोला भी होगा कि आप अपनी पे मनेजर आइडी से रिक्वेस्ट सेंड करें अगर नहीं बोला है तो भी आपको ये काम करना है तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आपका जीपी अफ नंबर जो आया है उसका मिलान करना इनवाली है SSO पे चलते हैं कार्मी को अपनी SSO ID ओपन करनी है और उसके अंदर मिलेगा आपको State Insurance Provided Fund SIPF New इस पे आपको क्लिक करना है क्लिक करेंगे तो आपकी Profile में एक मिन्यू मिलेगा GPF 2004 आपको यहां क्लिक करेंगे तो नीचे Your GPF Count Number GPF और आगे एक संक्यादी होगी तो सबसे पहले आप इसको नोट कर लीजिए ताकि आपके Pay Manager में यही ID है या कुछ और शो हो रही है बिलान हो जाए तो चलते हैं अप Pay Manager ID पर SSO ID पर अपने GPF नमबर चेक करने के बाद कार्मी को अपनी Pay Manager ID को ओपन करना है और यहां Employee Corner पर Long Press करना है Long Press करेंगे तो यहां बहुत सारे मिन्यू आएंगे आपको तीन नमबर पे जो Master Data Request दिखाई दे रहा है यहां फिर से Long Press करेंगे सिधा क्लिक मत कीजिएगा तो बार बार यही Interface आता रहेगा और आपको लगेगा Site नहीं चल रही यहां भी आपको जो Option दिखाई दे रहे हैं उनमें तीन नमबर वाला Update, Number, Detail, Equest है यहां आप क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद एक निया Interface आपके सामने आ जाएगा यहां आपको Edit का Option दिखाई दे रहा होगा आपको सब से पहले यहां क्लिक करना है क्लिक करने के बाद जहां जहां आपसे क्लिक हो पा रहा है जैसे Pen Number, Adara Card, Mobile Number यह सब चीज आप यहां से Update कर सकते हैं अब आपको यहां नेचे GPF Number का मिलान करते हुए Update पे क्लिक करना है Update पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नेएंटरफेस आएगा जहां Generate OTP पे क्लिक करना है और आपके Mobile पे जो OTP आए उसे Enter OTP Code यहां दर्ज कर दीजिए इसके बाद Choose File यहां क्या करेंगे आप चाहें तो SSO ID से जो आपका GPF Number आया है उसका screenshot लेकर यहां upload कर सकते हैं लेकिन बेटर यह रहेगा कि आप डीडियो मोहदे के नाम एक application दर्ज करें एक application टाइप करें उसे यहां upload कर दीजिए application आप इस तरह लिख सकते हैं शो में शिरीमान डीडियो मोहदे फिर जीला जो भी है आपका और उसके बाद विशे पे मनेजर पर GPF Number अपडेट करवाने बापत और उसके बाद महदे नंबर निवेदन है कि आप अपना पद, नाम, GPF Number, Employee ID, मुवाइल नंबर वगेरा जो देते वे एक अच्छी से application दर्ज कर दीजिए लिख लीजिए और उसके बाद उसे upload कर दीजिए अपलोड करने के बाद नीचे आपके यहाँ एक नया interface आएगा जिसमें forward to ddo लिखा होगा और जैसे ही ddo द्वारा इसे approved कर दिया जाएगा या reject कर दिया जाएगा या कोई भी action होगा तो यहाँ report उसकी आजाएगी वीडियो के approved होने के बाद hod से यह approved होगा उसके बाद यह आपका काम पूर्ण हो जाएगा इसके बावजूद भी आपको कोई help चाहिए या किसी प्रकार की समश्या हो तो आप SMS कर सकते हैं चैलर से जुड़े रहें यहाँ चैनल पर सभी सीखशक हैं तो आप भी जुड़े वीडियो को शेर करें धन्यवाद